हेलो एवरीवन, कैसे हो भाई? I think सभी ओके होंगे। स्वागत करती हूँ मैं आप सभी का अचीवर्स ऑनलाइन क्लासेस में। मैं दीपा, you know that हम पढ़ रहे हैं अपनी ज्योग्राफी, और आज की क्लास में मैं आपको कराने जा रही हूँ एक शॉर्ट सा टॉपिक, ठीक है, एक बड़े टॉपिक का शॉर्ट सा पार्ट करेंगे हम, बट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब जो क्वेश्चंस आते हैं इस टॉपिक से वो थोड़े डीपली आने लग गए हैं TGT में भी और PGT में भी। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। तो आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है आग्नेय चट्टाने। आग्नेय चट्टाने, देखो वैसे तो ये जो टॉपिक है वो है रॉक, Rocks, बट आज हम Rocks वाले टॉपिक में केवल आग्नेय चट्टानों को करेंगे, पूरा डिटेल से समझेंगे, क्लासिफिकेशन करेंगे, कैसे आग्नेय चट्टानों का निर्माण हुआ, तो इन सारी चीज़ों को पूरा डिटेल से पढ़ेंगे और जो एग्जाम में भी क्वेश्चंस आते हैं उनको भी कवर अप करेंगे साथ के साथ, ठीक है। तो आज की वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो Like Share and Subscribe कर लेना। तो आग्नेय चट्टानों की बात करें तो सबसे पहले तो Rocks होती क्या है तो सबको पता है, हमारी जो पृथ्वी का ऊपरी वाला पार्ट है जो कि आपका कठोर पार्ट है, जिसे आप क्रस्ट भी कहते हो, भूपर्टी भी कहते हो, वो चट्टानों से ही मिलकर बनी है, ठीक है। हमारी भूपर्टी, क्रस्ट, भूपृष्ठ चट्टानों से ही मिलकर बनी है। अब ये चट्टानें कैसे बनी है और स्पेशली आग्नेय चट्टान, आग्नेय चट्टान हमारी पृथ्वी पर सबसे पहले इसी चट्टान का निर्माण हुआ था, इसीलिए इसे प्राथमिक चट्टानों के नाम से भी जानते हैं, यानी इसे प्राथमिक चट्टान भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि तीन प्रकार की Rocks होती हैं, आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित, और तीनों चट्टानों में सबसे पहले किस प्रकार की चट्टानों का निर्माण हुआ? आग्नेय का। कैसे हुआ अभी समझो। जैसे ये हमारी पृथ्वी के आंतरिक पार्ट की बात करें, ये हमारी पृथ्वी का सेंटर पॉइंट आप लगा सकते हो, ये क्रस्ट है। हमारी पृथ्वी के अंदर आप सबको पता है, पृथ्वी अंदर से कहीं पर सॉलिड है, कहीं पर पानी है और कहीं पर आपका, अ, उबलता हुआ मैग्मा भी है, प्लेटें भी हैं, तो बहुत कुछ है हमारी अर्थ के अंदर। यहाँ पर अर्थ के अंदर जहाँ पर आपका मेल्ट हुआ पदार्थ भी है, कुछ प्लाज्मा की फॉर्म में भी है, 100 से 200 किलोमीटर के बीच हमारी पृथ्वी प्लाज्मा की फॉर्म में भी है। अब इस प्लाज्मा की फॉर्म से ही मैग्मा आपका ऊपर की ओर मूवमेंट करना शुरू होता है, यानी यहाँ से मैग्मा ऊपर बहता है। अब जब वो मैग्मा ऊपर आता है तो कई बार तो वो पृथ्वी के अंदर ही जम जाता है ठंडा होकर किसी भी कारण से, ठीक है। कई बार पृथ्वी के अंदर ही जम जाता है और कई बार सरफेस पर आकर ज्वालामुखी के रूप में फट जाता है और फिर लावा कहलाता है। और जब लावा ठंडा होकर ठोस होता है तो उसे हम कहते हैं चट्टान। यानी हमारी पृथ्वी के अंदर भी मैग्मा ठंडा होकर जमता है तब भी चट्टान बनेगी, और जब मैग्मा बाहर आ जाएगा तब उसे लावा कहते हैं, तो लावा भी ठंडा होकर जम जाता है और फिर चट्टान बनती है। तो पृथ्वी के अंदर भी बाहर भी दोनों तरफ ही मैग्मा के ठंडा होकर जम जाने से जो ठोस पदार्थ का निर्माण होता है उसे ही कहते हैं आग्नेय चट्टानें। तो समझ गए आग्नेय चट्टानें कैसे बनती हैं? मैग्मा और लावा के ठंडा होकर जम जाने से आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। हमारी पृथ्वी पर सबसे पहले आग्नेय चट्टानों का ही निर्माण हुआ था, इसीलिए इन्हें प्राइमरी Rocks भी कहते हैं, यानी प्राथमिक चट्टानों के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। तो आप याद रखोगे पृथ्वी के अंदर भी आग्नेय चट्टानें हैं और बाहर भी इनका निर्माण होता है, तो दोनों ही होता है, अंदर भी और बाहर भी, ये प्रोसेस दोनों में ही होता है। अब आग्नेय चट्टान, जो आग्नेय चट्टानें हैं, इनका जो प्रोसेस है एक सतत प्रक्रिया, यानी कंटिन्यूस चलने वाली, चलने वाला प्रोसेस है, एक सतत प्रक्रिया के दौरान इनका निर्माण होता है। तो कई बार क्या होता है ना, एग्जाम में आता है कि आग्नेय चट्टानों की विशेषताएं बताइए, HTET PGT में तो इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं। तब आपको एक लाइन में लिख देगा निम्न में से कौन कौन सी आग्नेय चट्टानों की विशेषताएं हैं। तो एक में लिख दिया जैसे आग्नेय चट्टानें एक सतत प्रक्रिया, या भाई इनका निर्माण एक सतत प्रक्रिया के दौरान होता है। दूसरे में लिख दिया आग्नेय चट्टानों का निर्माण मैग्मा और आपके लावा के ठंडा होकर जमने से होता है, ठीक है। तीसरा लिख दिया कि भाई आग्नेय चट्टान, पृथ्वी पर सबसे पहले बनने वाली चट्टान है, इन्हें प्राइमरी चट्टान भी कहते हैं। उपरोक्त सभी। तो जब आपको पता होगा कि ये चारों ही विशेषताएं या ये चारों ही बिल्कुल करेक्ट है आग्नेय चट्टानों के बारे में, तभी तो आप आंसर दोगे, समझ रहे हो। तो इतना समझ लेने के बाद अब हम इसके बाद करेंगे क्लासिफिकेशन, ठीक है, यानी आग्नेय चट्टानों का वर्गीकरण। तो आग्नेय चट्टानों के वर्गीकरण की बात करें या इसकी क्लासिफिकेशन की बात करें तो जो ये आग्नेय चट्टान है इनको दो प्रकार से डिवाइड किया जाता है या क्लासिफिकेशन इनका टू टाइप से किया जाता है। सबसे पहला आता है भाई स्थिति के आधार पर, स्थिति के आधार पर, और नेक्स्ट आता है रासायनिक संरचना के आधार पर, रासायनिक संरचना के आधार पर। ओके, तो सबसे पहले करने वाले हैं हम स्थिति के आधार पर। तो स्थिति के आधार पर जो आग्नेय चट्टानें होती हैं टू टाइप्स की होती हैं, नंबर वन अंतर्वेदी और नंबर टू बहिर्वेदी। तो सबसे पहले आती है स्थिति के आधार पर टू टाइप की होती है आग्नेय चट्टानें, अंतर्वेदी और सेकंड होती है बहिर्वेदी। देखो नाम से ही पता चल रहा है अंतर्वेदी यानी जो पृथ्वी के अंदर बनी है, मैग्मा के ठंडा होकर जम जाने से पृथ्वी के अंदर जिन चट्टानों का निर्माण हुआ है अंतर्वेदी। बहिर्वेदी यानी बाहर की ओर, लावा के ठंडा होकर जम जाने से पृथ्वी पर जिन चट्टानों का निर्माण हुआ है उसे कहेंगे बहिर्वेदी। ठीक है, अगर मोटी मोटी आपको डेफिनेशन की बात करें तो ये बनेगी आपकी। तो अंतर्वेदी, सबसे पहले अंतर्वेदी चट्टान, आग्नेय चट्टानें। जो अंतर्वेदी आग्नेय चट्टान होती है, पृथ्वी के अंदर ही मैग्मा के ठंडा होकर ठोस हो जाने से इनका निर्माण होता है। जब मैग्मा पृथ्वी के अंदर ही जम जाएगा, वो बाहर नहीं आएगा, तब आपकी जो चट्टानें बनेंगी उन्हें कहेंगे अंतर्वेदी आग्नेय चट्टानें। ये जो अंतर्वेदी आग्नेय चट्टानें हैं आगे चलकर टू टाइप्स की होती है। सबसे नंबर वन आती है पातालीय चट्टानें, इन्हें प्लूटोनिक कहते हैं, इंग्लिश में इन्हें कहते हैं प्लूटोनिक। एंड सेकेंडली आती है अधिवितलीय चट्टानें। अधिवितलीय चट्टानों को मध्यमवर्ती चट्टानों के नाम से भी जाना जाता है, मध्यमवर्ती आग्नेय चट्टानें। ठीक है, तो सबसे पहले पातालीय चट्टानें। अब इन दोनों में क्या अलग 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 विशेषताएं हैं, तो पातालीय चट्टानों की बात करें तो जब आपका मैग्मा, देखो अंतर्वेदी में हमने इनको बांटा है तो दोनों ही सिचुएशन में क्या होगा, मैग्मा पृथ्वी के अंदर ही होगा और उसी के जमने से बना है। अब कैसे बना है ये हम समझेंगे। तो अंतर्वेदी में जो फर्स्ट पार्ट आता है इसका पातालीय चट्टानें, प्लूटोनिक Rocks. प्लूटो, प्लूटो जो ये शब्द है इसका मीनिंग होता है पाताल देवता, तो प्लूटोनिक Rocks यानी पाताल देवता से कहीं ना कहीं इसे रिलेटेड माना जाता है। दूसरा देखो हम कहते हैं ना पाताल में चला जा, यानी बिल्कुल गहराई में, याद करने की ट्रिक है, पाताल में चला जा यानी बिल्कुल गहराई में। तो यहाँ पर जो पातालीय चट्टानें हैं, जब आपका मैग्मा पृथ्वी के अंदर काफी गहराई में जहां से मैग्मा पैदा हुआ वहीं पर ठंडा होकर जम जाए तो जो चट्टानें बनती है उसे कहते हैं पातालीय चट्टानें। समझ गए? याद करने की ट्रिक, भाई पाताल में जाके छुप जा, यानी पाताल हम क्या कहते हैं बहुत नीचे है, बहुत गहराई में, तो इसी तरीके से आप इसे याद कर सकते हो। तो जब आपका मैग्मा काफ़ी गहराई में पृथ्वी के अंदर ही जम जाएगा अपने मूल स्थान पर जहां से मैग्मा बना वहीं पर जम जाएगा, तो उसे कहेंगे पातालीय चट्टानें। गॉट it? तो समझ गए पातालीय चट्टानें क्या, पातालीय चट्टानें कैसे बनती है। नेक्स्ट आता है तो पातालीय चट्टानों में एक बात और कि इस, इसमें आपकी दो चट्टानें आएंगी, एक गैब्रो और ग्रेनाइट। कौन कौन सी आएंगी इसके जो एग्जाम्पल की बात करें, आजकल जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं ना वो इनके एग्जाम्पल, एग्जाम्पल से ही आते हैं। ऑप्शन में डालेगा ग्रेनाइट किस प्रकार की चट्टान है, या तो आपको अंतर्वेदी लिखा हुआ मिलेगा या आपको पातालीय चट्टान लिखा हुआ मिलेगा, और तब बच्चे बड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि आप केवल इतना पढ़ते हो कि ग्रेनाइट आग्नेय चट्टानों का ही एक टाइप है, ठीक है, एक उदाहरण है। बट जो ग्रेनाइट और गैब्रो ये दोनों ही जो चट्टानें आती हैं ये दोनों आती हैं आपकी पातालीय और अंतर्वेदी चट्टानों के उदाहरण के रूप में, ठीक है। तो आपको चाहे ऑप्शन में पातालीय चट्टाने मिले चाहे अंतर्वेदी मिले, तो दोनों में ही आप इनको टिक कर सकते हो। इसके साथ साथ वही अगर आप अपने PGT और नेट लेवल की अच्छी तैयारी करना चाहते हो तो अब Achievers Academy App पर पेड कोर्स अवेलेबल है। जो स्टूडेंट पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो वो Achievers Academy App ज्वाइन करें। और इसके साथ साथ मेरा खुद का भी YouTube चैनल है स्टडी विद दीपा सैनी, तो इसके साथ भी जुड़िए। इस चैनल पर आपको PGT लेवल की और TGT लेवल की काफ़ी वीडियोस मिलेंगी जो आपके लिए हेल्पफुल होंगी, ठीक है। तो ये मेरा YouTube चैनल है, मैंने अभी अभी स्टार्ट किया है, ज़्यादा पुराना नहीं है, तो आपको काफ़ी मटेरियल मिल जाएगा यहाँ से भी। तो मेरे चैनल के साथ भी जुड़िए और उसको भी ला-, maximum like share and subscribe करिए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट आती है हमारी अधिवितल्य या मध्यमवर्ती चट्टानी। अधिवितल्य, देखो जैसे कि अधिवितल्य, अब पातालीय हमने पढ़ लिया कि भाई जब आपका मैग्मा काफ़ी गहराई पर ही जम जाएगा। अधिवितल्य में क्या होगा, इसमें पृथ्वी के अंदर जब आपका मैग्मा, देखो मैं आपको डायग्राम से समझाती हूँ, ये हमारी पृथ्वी के अंदर यहाँ से मैग्मा निकलना शुरू हुआ और यहाँ पर कोई बीच में बड़ी सी चट्टान या कुछ प्राकृतिक अवरोध या धरातलीय अवरोध जिसने उस मैग्मा को आगे बढ़ने से रोक लिया। अब क्या होगा, अब इसमें जो छोटी-छोटी दरारें होंगी उन दरारों में मैग्मा घुसना शुरू कर देता है और उन्हीं दरारों में घुसकर वहीं पर जम जाता है। तो जब आपका मैग्मा, अ, पृथ्वी के अंदर किसी धरातलीय अवरोध के कारण संधियों में, दरारों में जमने लग जाता है और ऊपर की ओर नहीं बढ़ता, ठीक है, तब आपका जो, अ, चट्टाने बनेंगी उन्हें कहेंगे अधिवितल्य या मध्यमवर्ती चट्टाने। इनके जो एग्जाम्पल आते हैं अधिवितल्य के, वो आते हैं भाई आपका एक तो डोलेराइट, डोलेराइट, सेकंड आता है माइका और थर्ड आता है पेगमेटाइट। तो ये तीनों ही चट्टानों के जो एग्जाम्पल हैं वो आते हैं आपके अधिवितल्य या मध्यमवर्ती चट्टानों में। अगर आपसे एग्जाम में पूछे माइका किस प्रकार की Rocks है, तो आपको ऑप्शन में या तो अंतर्वेदी आग्नेय चट्टान मिलेगा या आपको अधिवितल्य या मध्यमवर्ती आग्नेय चट्टान मिलेगा। तो जो भी मिले आप उसको टिक कर देना। देखो पातालीय में मैंने आपको ग्रेनाइट और ग्रेबो और अधिवितल्य में डोलेराइट, माइका और पिग्मेटाइट। पातालीय यानी पाताल में जाके मैग्मा जम गया, ये ऐसे याद कर लो। अधिवितल्य यानी दरारों में कुछ अड़ गया, मैग्मा के रास्ते में कुछ आ गया, फिर उससे वो दरारों में संधियों में जमा हो जाता है, तो उसे कहते हैं अधिवितल्य या मध्यमवर्ती। मध्यमवर्ती क्यों कहते हैं? क्योंकि बीच में ही जम गया, आगे नहीं बढ़ पाया, बीच में ही जम गया, इसलिए मध्यमवर्ती आग्नेय चट्टान या अंतर्वेदी आग्नेय चट्टानों के नाम से भी जानी जाती है। तो इतना आप समझ चुके हो। नेक्स्ट आता है बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानें। बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानें नाम से ही पता चल रहा है, यानी बाहर की ओर जमेगा, और बाहर जमेगा तो उसे क्या कहेंगे? लावा, नोट मैग्मा, लावा के नाम से जिसे जाना जाएगा। तो बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानों में क्या होता है, देखो इसके कोई, अ, एक्स्ट्रा टाइप नहीं है बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानों के। तो बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानों की बात करें तो जब आपका मैग्मा, अ, पृथ्वी के बाहर आ जाएगा, सरफेस पे आ जाएगा और लावा के रूप में पृथ्वी सतह पर फैल जाता है, फिर ठंडा होकर जम जाता है, तब आपके बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानों का निर्माण होता है। इस प्रकार की चट्टानों को ज्वालामुखी शैलें भी कहते हैं, क्योंकि ज्वालामुखी के प्रोसेस के द्वारा ही मैग्मा बाहर आता है और बाहर आकर लावा के रूप में पृथ्वी के धरातल पर फैल जाता है, तो इसे ज्वालामुखी शैल भी कहते हैं। आप ध्यान से सुनो, यहाँ से क्वेश्चन आया था, बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानों के या तो रवे बनते नहीं हैं, रवे या तो रवे बनेंगे नहीं, यानी कण या तो बने, कण बनेंगे ही नहीं इस प्रकार की चट्टानों में, अगर बनेंगे भी ना तो बहुत बारीक होते हैं, ठीक है, या तो इनके कण बनते नहीं हैं और बनेंगे तो बहुत बारीक होते हैं। और दूसरी बात, इन इसमें जो लावा होता है बहिर्वेदी आग्नेय चट्टानों में, जब लावा बहुत तेजी से ठंडा होगा, तब जब लावा बहुत तेजी से ठंडा होता है तो कांच जैसी ज्वाला, कांच जैसी चट्टानों का निर्माण होता है, ग्लास जैसी, जिसे कहते हैं ज्वालामुखी कांच। क्या कहते हैं? ज्वालामुखी कांच, या ऑब्सीडियन भी इसे ही कहा जाता है, ऑब्सीडियन। आप इन नामों को याद रखोगे, ये एग्जाम में आते हैं। निम्न में से कौन सी बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान है? ऑप्शन में डाल दिया ऑब्सीडियन, तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ग्रेनाइट इसका सबसे बेस्ट, सॉरी ग्रेनाइट नहीं, बेसाल्ट, बेसाल्ट इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है। ग्रेनाइट तो आपके अंतर्वेदी है, बेसाल्ट बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान है, यानी हमारे धरातल पर आकर इसका निर्माण होता है लावा के जमने से। तो ज्वालामुखी कांच आपसे पूछे तो वो भी बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान, ऑब्सीडियन के बारे में पूछे बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान, बेसाल्ट के बारे में पूछे तो वो भी बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान के अंतर्गत ही से डाला जाता है। तो इतना आप समझ चुके हो। तो ये था भाई स्थिति के आधार पर आग्नेय चट्टानों का वर्गीकरण, अंतर्वेदी बहिर्वेदी। अंतर्वेदी के टू पार्ट, पातालीय चट्टाने और अधिवितल्य या मध्यमवर्ती चट्टाने। बहिर्वेदी का कोई पार्ट नहीं है इसमें, केवल आपको इन चीज़ों के बारे में याद रखना है। एक तो इसके रवों के बारे में, इसमें रवे बनते नहीं है, बनेंगे तो बहुत बारीक बनेंगे। दूसरा, जब लावा जल्दी ठंडा हो जाता है तो कांच जैसी चट्टानों का निर्माण होता है, जिसे ज्वालामुखी कांच कहते हैं और इसे ऑब्सीडियन भी कहते हैं। ज्वालामुखी कांच को ऑब्सीडियन भी कहा जाता है। बेसाल्ट जो बहुत बारीक महीन कणों की बनी चट्टान होती है, ये बेसाल्ट चट्टान आपकी बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान के एग्जाम्पल के रूप में ही जानी जाती है। नेक्स्ट टाइप आता है हमारा रासायनिक संरचना के आधार पर। नेक्स्ट करेंगे रासायनिक संरचना के आधार पर। तो रासायनिक संरचना के आधार पर चट्टानों का वर्गीकरण, तो रासायनिक संरचना के आधार पर जो आग्नेय चट्टान होती हैं टू टाइप्स की होती हैं। कौन कौन से होती हैं? एक तो आती है इसमें अधिशीलिक, अधिशीलिक या अम्लीय, अधिशीलिक या अम्लीय चट्टानें, ठीक है। इसे अम्लीय चट्टानें, इसे एसिड इंग्लिश में कहते हैं, एसिड Rocks, एंड सेकंड आता है अल्पशिलिक, अल्पशिलिक या क्षारीय चट्टानें। इंग्लिश में इसे कहते हैं बेसिक Rocks, बेसिक। सबसे पहले अधिशिलिक या अम्लीय एसिड Rocks. अधिशिलिक, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, अधिशिलिक यानी भाई सिलिका की मात्रा। तो जिन चट्टानों में सिलिका की मात्रा अधिक पाई जाती है उन्हें कहते हैं अधिशिलिक या अम्लीय चट्टानें या एसिड Rocks के नाम से जानी जाती हैं। इस प्रकार की चट्टानों में पैंसठ से पिचासी प्रतिशत, सिक्सटी फाइव से 85 प्रतिशत के बीच में सिलिका की मात्रा होती है। लोहे की मात्रा कम होने के कारण इनका घनत्व कम होता है, 2.75 के लगभग इनका घनत्व होता है। लोहे की मात्रा कम है इसीलिए इनका रंग भी हल्का होता है इस प्रकार की चट्टानों का, ठीक है। तो अधिशिलिक में आप याद रखोगे सिलिका की मात्रा कितनी होती है, क्योंकि ये एग्जाम में आ चुका है आपके K.V.S एनवीएस में। तो अधिशिलिक चट्टानों में सिलिका की मात्रा पैंसठ से पिचासी प्रतिशत के बीच में होती है। अब इसमें एग्जाम्पल कौन कौन से आते हैं अधिशिलिक आग्नेय चट्टानों में? तो अधिशिलिक में एक तो इसका एग्जाम्पल आएगा ग्रेनाइट। ग्रेनाइट किस प्रकार की चट्टान है आपकी? अंतर्वेदी, अंतर्वेदी है जो कि, ठीक है, एक तो आएगा ग्रेनाइट और दूसरा आता है ऑब्सीडियन। ऑब्सीडियन जो कि आपकी कैसी चट्टान है? बहिर्वेदी चट्टान है। तो ये दोनों ही एग्जाम्पल आएंगे अधिशिलिक आग्नेय चट्टानों में, ठीक है। तो आप इन दोनों एग्जाम्पल को याद रखोगे। ग्रेनाइट जो कि अंतर्वेदी आग्नेय चट्टान है वो भी अधिशिलिक का एग्जाम्पल है, और ऑब्सीडियन जो कि बहिर्वेदी आग्नेय चट्टान है वो भी अधिशिलिक का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट आता है अल्पशिलिक या क्षारीय या बेसिक Rocks. अल्पशिलिक, अल्प का मीनिंग क्या होता है? थोड़ा, कम, यानी जिन चट्टानों में सिलिका की मात्रा कम होती है, जिन चट्टानों में आपके सिलिका की मात्रा कम होती है उन्हें कहते हैं अल्पशिलिक। इनमें सिलिका की मात्रा 45 से 55 प्रतिशत के बीच में होती है। तो 45 से 55 प्रति-, प्रतिशत के बीच में रहेगी सिलिका की मात्रा। लोहे की मात्रा अधिक होने के कारण इनका घनत्व भी अधिक होता है और इसके साथ साथ इनका रंग भी गहरा होता है, गहरा रंग होता है वही इनका, ठीक है। इनका रंग भी कैसा होता है? गहरा। तो इसमें भी आपकी टू चट्टानें आती हैं एग्जाम्पल के तौर पर। एक आएगी आपकी बेसाल्ट, बेसाल्ट जो कि आपकी बहिर्वेदी चट्टान है, ठीक है, एक आएगी बेसाल्ट और सेकंड आएगी गैब्रो, गैब्रो जो कि आपकी अंतर्वेदी चट्टान है। तो ये दोनों की दोनों एग्जाम्पल के तौर में आती हैं अल्पशिलिक और क्षारीय आग्नेय चट्टानों में। तो ये था भाई आपका <clears throat> स्थिति के आधार पर और रासायनिक संरचना के आधार पर। आगे आग्नेय चट्टानों में कुछ आपके चट्टानी पिंड भी आते हैं। अब ये चट्टानी पिंड कौन-कौन से हैं? कई बार क्या होता है ना, मैग्मा है वो ठोस होता है, वो ठीक है जम जाता है, जब वो बहुत ठोस हो जाता है, सॉलिड फॉर्म में आ जाता है, तो ठोस होने पर अनेक प्रकार की वो आकृतियों को जन्म देता है। अब मैंने मैग्मा बोला है, मैग्मा बोल रही हूँ यानी मैं पृथ्वी के अंदर की बात कर रही हूँ। तो जब मैग्मा ठंडा होकर ठोस हो जाता है तो अनेक प्रकार के आकृतियों को जन्म देता है। उन्हीं आकृतियों को अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे, क्योंकि एग्जाम में इन आकृतियों से भी काफ़ी क्वेश्चन आते हैं। और ये सारी की सारी आकृतियाँ बनती किस प्रकार की चट्टानों से हैं? आग्नेय चट्टानों से। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले पढ़ने जा रहे हैं हम बैथोलिथ। ये कुछ आप ये कह सकते हो कुछ आग्नेय ये चट्टानी पिंड है। कैसे पिंड है? चट्टानी पिंड। चट्टानी पिंड यानी चट्टानों के बड़े-बड़े टुकड़े जो कि आग्नेय ही चट्टानों से बने हुए हैं। तो सबसे पहला आता है इसके अंतर्गत बैथोलिथ। बैथोलिथ इंग्लिश में भी इसे बैथोलिथ ही कहेंगे। ठीक है, बैथोलिथ क्या होता है? बैथोलिथ ये एक मैग्मा का बना हुआ सबसे बड़ा गुंबदाकार जमाव होता है, कुछ इस तरीके से। यानी जब आपका मैग्मा गुंबद के आकार में, गुंबद के आकार में धरातल के नीचे जम जाता है, इस तरह का कुछ आकृति बनाता है, तो उसे कहते हैं बैथोलिथ। ठीक है, ये आपका काफ़ी वाइड एरिया में फैला होता है, हजारों वर्ग किलोमीटर में आपको बैथोलिथ फैले हुए रहते हैं। बैथोलिथ संसार के जो बड़े-बड़े पर्वत हैं उन पर्वतों की जड़ में होते हैं। तो आप ध्यान रखोगे बैथोलिथ कहाँ होते हैं? पर्वतों की जड़ में। पर्वतों की, संसार के जो बड़े-बड़े पर्वत हैं, पर्वतों की जड़ में बैथोलिथ होते हैं। अब इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल कौन सा है? एक तो यूएसए में, यूएसए में, यूएसए में जो इडाहो राज्य है, यूएसए में जो इडा, इडाहो राज्य है एक, ठीक है, इडाहो राज्य में चालीस हजार वर्ग किलोमीटर में एक बैथोलिथ फैला हुआ है। चालीस हजार वर्ग किलोमीटर में, अ, संसार का विशाल एक बैथोलिथ फैला हुआ है। उसके अलावा पश्चिमी कनाडा में भी, वेस्ट कनाडा में भी बैथोलिथ का एग्जाम्पल देखने को मिलता है। पश्चिमी कनाडा में भी जो आपकी आती है कोस्ट रेंज, पश्चिमी कनाडा में देखो मैंने इसको सिंपल तरीके से बताया भाई, पर्वतों की जड़ों में, तो कोस्ट रेंज, कोस्ट रेंज यानी कोस्ट पर्वतमाला, वहाँ पर भी बैथोलिथ देखने को मिलता है। तो हम वैसे तो सीधे तौर पर नहीं देख सकते क्योंकि पर्वतों की जड़ों में होते हैं। तो यूएसए के इडाहो राज्य में चालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर वाला जो आपका बैथोलिथ है वो संसार में सबसे ज़्यादा एरिया में फैला हुआ बैथोलिथ है। पश्चिमी कनाडा में जो कोस्ट रेंज है वो भी बैथोलिथ का एक फेमस एग्जाम्पल है। ये जो बैथोलिथ होते हैं ये ज़्यादातर ग्रेनाइट शैलों के जमाव होते हैं। किस प्रकार की चट्टानों के जमाव होते हैं? ग्रेनाइट। तो इसको आपको याद रखना है क्योंकि देखो ग्रेनाइट तो आपके अंतर्वेदी है ना, तो ग्रेनाइट से ही तो बनेंगे, बेसाल्ट से तो बनेंगे नहीं। तो ग्रेनाइट प्रकार की जो चट्टानें होती हैं उनके ही जमाव होते हैं बैथोलिथ। सेकंड आता है बैथोलिथ के बाद स्टोक। ये स्टोक क्या होता है? स्टोक छोटे आकार का बैथोलिथ, मान लो आपका बैथोलिथ इतना बना है, अब एक बैथोलिथ इतना बना है, तो जो छोटे आकार का बैथोलिथ होगा यानी कम एरिया में फैला हुआ बैथोलिथ होगा उसे कहते हैं स्टोक। ठीक है, छोटे आकार के बैथोलिथ को स्टोक कहा जाता है। इसके अगर ऊपरी सतह के विस्तार की बात करें तो ये लगभग सौ वर्ग सौ वर्ग किलोमीटर एरिया में फैला हुआ होता है, तो ज़्यादा छोटा होता है इसीलिए इसे स्टोक कहते हैं, पैथोलिथ नाम नहीं दिया जाता। ठीक है, खड़ी अवस्था में होता है और लगभग बैथोलिथ जैसा ही होता है, बस उसका छोटा रूप आप कह सकते हो, बैथोलिथ का छोटा रूप स्टोक कहलाता है। थर्ड आती है भाई लैकोलिथ। लैकोलिथ, अब लैकोलिथ क्या है? देखो लैकोलिथ, लैकोलिथ जब आपका जो मैग्मा है परतदार चट्टानों में, परतदार यानी अवसादी चट्टानों में, तो अवसादी चट्टानों के ऊपर जब मैग्मा छतरी नुमा आकृति धारण कर लेता, कुछ इस तरीके से, ऊपर से जैसे छतरी होती है ना हमारी, इस तरीके से, यानी कोई आपकी अवसादी चट्टान है उसके ऊपर मैग्मा छतरी के तौर पर बिछ गया। ठीक है, तो जब छतरी रूपा आकृति धारण करता है मैग्मा, छतरी नुमा आकृति धारण करता है मैग्मा, तो उसे ही कहते हैं लैकोलिथ, छतरी नुमा। ठीक है, तो लैकोलिथ में आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि भाई परतदार चट्टानों के ऊपर जो अवसादी सेडिमेंट्री जो हमारी Rocks है उनके ऊपर जब मैग्मा छतरी नुमा आकृति का रूप धारण कर लेगा तब जो आपकी शेप बनेगी उसे कहते हैं लैकोलिथ, जो कि एक आग्नेय चट्टानों की ही शेप है, एक पिंड है, आग्नेय चट्टानी पिंड। ठीक है, लैकोलिथ। अब जो ये लैकोलिथ है इसका जो एग्जाम्पल देखने को मिलता है कहाँ पर? उत्तरी अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका में, नॉर्थ अमेरिका का जो पश्चिमी भाग है, नॉर्थ अमेरिका का जो पश्चिमी भाग है, इसी पश्चिमी भाग में ज़्यादातर लैकोलिथ देखने को मिलते हैं। तो आपको ये एग्जाम्पल याद रखने हैं कि लैकोलिथ कहाँ देखने को मिलते हैं, उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी भाग में। तो देखो आपने बैथोलिथ पढ़ लिया, ठीक है, स्टोक पढ़ लिया जो कि बैथोलिथ का छोटा रूप था। थर्ड हमने किया लैकोलिथ। फोर्थ हम करने जा रहे हैं लैपोलिथ। देखो थोड़ा ही डिफरेंट है। नंबर थर्ड इज लैको, को था इसमें, अब इसमें लैपो आ जाएगा, लैपो, लैपोलिथ। लैपोलिथ क्या होता है? यहाँ पर आपका जो मैग्मा था वो आपका छतरी नुमा रूप धारण कर रहा था। लैपोलिथ में क्या होगा, लैपोलिथ के अंदर जो मैग्मा है वो तरसरी नुमा रूप धारण करता है। यानी जब आपका मैग्मा तरसरी, तरसरी यानी आपकी प्लेट, जैसे आपकी खाने की प्लेट होती है तो एक खाने की प्लेट के शेप में जमा हो जाता है तो उसे कहते हैं लैपोलिथ। ठीक है, उसे क्या कहेंगे, लैपोलिथ। इसका जो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में जो दक्षिण अफ्रीका का ट्रांसवाल क्षेत्र है, दक्षिण अफ्रीका का जो ट्रांसवाल क्षेत्र है वहाँ पर लैपोलिथ के सबसे बेस्ट एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं। तो लैपोलिथ आपको याद रखना तरसरी नुमा शेप। लैकोलिथ में क्या था, छतरी नुमा शेप, ऊपर से जो छतरी जैसा। लैपोलिथ में प्लेट जैसी शेप होगी। ठीक है, तो ये दक्षिण अफ्रीका के ट्रांसवाल क्षेत्र में और लैकोलिथ था उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी एरिया में। इतना आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट आती है नंबर फाइव, फैकोलिथ।
फैकोलिथ। फैकोलिथ क्या होगा? जो आपके पर्वत है, मोड़दार पर्वत, मोड़दार पर्वत यानी आपके कुछ इस शेप के पर्वत है, फॉर एग्जाम्पल आपका हिमालय पर्वत। तो जो मोड़दार पर्वत है इनका जो ऊपर वाला पार्ट है इसे कहते हैं अपनति। क्या कहते हैं? अपनति। और जो ये नीचे वाला पार्ट है इसे कहते हैं अभिनति। इसे क्या कहते हैं? अभिनति। अपनति और अभिनति। फैकोलिथ क्या होता है? तो भाई जब आप मोड़दार पर्वतों की जो अपनति है, जो अभिनति, इन दोनों में जब मैग्मा जम जाता है तो उसे कहते हैं फैकोलिथ। तो एक लहरनुमा आकृति धारण कर लेता है यहाँ पर मैग्मा, दिख रहा है ना लहरनुमा, तो लहरनुमा आकृति धारण कर लेता है। अपनति और अभिनति में मैग्मा के जमाव को ही कहा जाता है फैकोलिथ, जो कि एक आग्नेय चट्टानी पिंड है। नेक्स्ट आता है नंबर सिक्स, सिल। नंबर सिक्स पर आती है आपकी सिल। तो ये सारी आकृतियां मैं आपको करा रही हूँ ताकि आपकी एक भी आकृति ना छूटे। अब इसमें नंबर सिक्स पर आती है हमारी सिल। अब ये सिल क्या है? सिल जब आपका मैग्मा परतदार चट्टानों के बीच में एक पतली सी लाइन के रूप में जमा हो जाता है, यानी आपकी कोई चट्टान यहाँ पर है इस तरीके की, तो इस चट्टान के ऊपर जो ऐसे यहाँ पर, यहाँ पर जब मैग्मा जम जाएगा एक पतली सी लाइन के रूप में, बिल्कुल सीधा समानांतर, ठीक है, पैरेलल, जब मैग्मा बिल्कुल पैरेलल अवसादी चट्टान के बिल्कुल पैरेलल रूप में जम जाता है तो उसे कहते हैं सिल, ठीक है। और जब आपकी ये सिल एक मीटर से पतली होती है, एक मीटर से पतली होगी ना जब ये सिल, तब इसे कहेंगे शीट। तो दोनों ही आप याद रखोगे, एक मीटर से पतली सिल को शीट के नाम से जाना जाता है, ठीक है। परतदार चट्टानों के पैरेलल मैग्मा का जमाव जब एक, अ, ये कह लो एक लाइन के रूप में होता है तब उसे कहते हैं सिल, और जब एक मीटर से पतली सिल बनेगी तो उसे कहा जाएगा शीट। लास्ट आता है भैया आपका डाइक। लास्ट है बिल्कुल डाइक, लास्ट आकृति जो कि, अ, चट्टानी आग्नेय, आग्नेय चट्टानी पिंड की रिवीजन भी करेंगे, फिर एक बार आपको मैं कराऊंगी भी। डाइक, अब ये डाइक क्या है? डाइक देखो सिल थी आपकी पैरेलल, डाइक क्या है? जब आपकी जो परतदार चट्टाने हैं, जो अवसादी चट्टाने हैं, वहाँ पर उनके बीच में मैग्मा लंबवत जमा हो जाए, यानी एक चट्टान आपकी यहाँ पर है, एक चट्टान आपकी यहाँ पर है, इन दोनों के बीच में मैग्मा जब ऐसे जम जाए, दोनों के बीच में एक दीवार के रूप में जम गया। अब ये जो दोनों चट्टाने हैं अवसादी चट्टाने हैं, तो इनका तो जल्दी से अपरदन भी हो जाता है। तो मान लो ये कट गई, ये दोनों कट गई चट्टाने, और बीच में क्या बचा रह गया, एक खड़ी दीवार बची रह जाती है। बीच में क्या बची रह गई, एक खड़ी दीवार। और ये दीवार जो, जो कि मैग्मा से बनी है तो बहुत सॉलिड होती है, जल्दी से इसका अपरदन नहीं होता, अपक्षय नहीं होता, वैदरिंग नहीं होती, तो इसीलिए ये दीवार खड़ी रह जाती है। और इसी खड़ी हुई दीवार को, झुकी हुई दीवार को, जो कि मैग्मा का लंबवत जमाव है, वर्टिकल जमाव है, इसे ही कहते हैं डाइक। एग्जाम में डाइक बहुत पूछी जाती है, सीधा डालेगा एग्जाम में एग्जामिनर कि जब आपका मैग्मा एक लंबवत रूप में जमता है तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे डाइक कहते हैं। देखो पैरेलल जमेगा उसे सिल कहेंगे, सीधा लंबवत जमेगा तब उसे डाइक के नाम से जाना जाता है। डाइक के जो एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं झारखंड राज्य में, इंडिया के अंदर जो झारखंड राज्य है जिसकी कैपिटल रांची है, तो झारखंड राज्य में जो सिंहभूम जिला है, झारखंड राज्य का सिंहभूम जिला है, इस सिंहभूम जिले में अनेक डोलेराइट, अनेक डोलेराइट के डाइक देखने को मिलते हैं। डोलेराइट चट्टान के डाइक देखने को मिलते हैं, तो आप इसको याद रखोगे, ठीक है। तो भैया आपके डाइक के जो एग्जाम्पल है, झारखंड राज्य के सिंहभूम जिले में डोलेराइट के रूप में अनेक डाइक देखने को मिलते हैं। तो ये थे आपके आग्नेय चट्टानी पिंड, जिसमें हमने बैथोलिथ किया, स्टॉक किया जो कि बैथोलिथ का शॉर्ट रूप, छोटा रूप, थर्ड हमने लैकोलिथ किया, ठीक है, जो कि आपका छतरी नुमा आकृति थी, लैपोलिथ किया जो कि आपकी तरसरी नुमा यानी प्लेट की तरह की आकृति थी, और नंबर फाइव पर फैकोलिथ किया जो कि लहरदार आकृति थी, सिल किया जो कि पैरेलल मैग्मा जब जमता है तो उसे सिल कहते हैं, डाइक किया जो कि वर्टिकल फॉर्म में जब मैग्मा का जमा होता है तो उसे डाइक कहते हैं। तो ये था भाई आपकी आग्नेय चट्टानों का क्लासिफिकेशन और आग्नेय चट्टानी पिंड। आई थिंक आपको कोई भी अब इशू इसमें नहीं रहा है। अब इसके बाद कुछ आग्नेय चट्टानों की विशेषताएं हम कर लेते हैं कि आग्नेय चट्टानों की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। तो देखो, एक तो ये सॉलिड होती है, कठोर होती है, जल्दी से इनका अपरदन नहीं होता, अपक्षय नहीं होता, क्योंकि मैग्मा से बनी है और लावा से बनी है, तो दोनों ही जब ठंडे होते हैं तो पूरा सॉलिड रूप धारण कर लेते हैं, इसीलिए इनका जल्दी से अपरदन और अपक्षय नहीं होता। होता है पर धीरे धीरे होता है, जल्दी से नहीं होता। इनमें एक रवे या तो बनेंगे नहीं, अगर रवे इन चट्टानों में बनते हैं तो बहुत ज़्यादा बारीक होते हैं, तो आप इसको ध्यान रखोगे। ये बहुत ज़्यादा टिकाऊ होती है, काफ़ी लॉन्ग टर्म तक ये रह सकती है, ज़्यादा जल्दी से इनमें दरारें या संधियाँ जल्दी से नहीं पड़ती। उसके अलावा इनमें आपके रंध्र नहीं होते, रंध्र यानी पोल्स नहीं होते इनमें, और पोल्स ना होने की वजह से पानी इन चट्टानों के अंदर एंट्री नहीं कर पाता। दूसरी बात, ये जो आपकी चट्टानें हैं आपके तरल और यानी गरम-गरम मैग्मा और लावा के ठंडा होकर जमने से बने हैं, तो इनमें आपके जीवा अवशेष नहीं पाए जाते, यानी जीवाश्म नहीं पाए जाते। आग्नेय चट्टानों में जीवाश्म नहीं पाए जाते, अवसादी चट्टानों में पाए जाते हैं। और इसके बाद अनेक प्रकार के खनिज, जैसे आपका सोना हुआ, चांदी हुआ, प्लेटिनम हुआ, तो जितने भी आपके कॉस्टली है, हीरा है, निकल है, आपका प्लेटिनम है, मैग्नीज है, लोहा है, टीन है, और ग्रेफाइट है, जस्ता, ये जितने भी खनिज है सारे के सारे आग्नेय चट्टानों में पाए जाते हैं। एक ट्रिक से आप ऐसे भी याद कर सकते हो भाई, जो भी महंगे महंगे खनिज है ना वो आग्नेय चट्टानों में पाए जाते हैं। देखो सोना महंगा, चांदी महंगी, प्लेटिनम महंगा, हीरा महंगा, तो ये जितने भी महंगे महंगे खनिज है सारे कहाँ पाए जाते हैं, किस प्रकार की Rocks में, आग्नेय चट्टानों में। ठीक है, तो जो बेसाल्ट और ग्रे, ग्रेनाइट ये दोनों इसकी बेस्ट एग्जाम्पल है आग्नेय चट्टानों के। और जो बेसाल्ट है, बेसाल्ट का ही जब महीन कण हो जाते हैं बिल्कुल बारीक बारीक, तो काली मिट्टी का निर्माण होता है बेसाल्ट से। तो यहाँ पर आपका आग्नेय चट्टान कंप्लीट होता है, जिसमें हमने क्या होती है आग्नेय चट्टान, कैसे बनती हैं, क्लासिफिकेशन किस किस आधार पर किया जाता है, क्या क्या क्लासिफिकेशन है, चट्टानी पिंड, आग्नेय चट्टानी पिंड कौन कौन से हैं, और उसके अलावा आग्नेय चट्टानों की क्या क्या विशेषताएं होती है। तो ये सारी चीज़ें हमने कवरअप कर ली है। तो I think आपको आज की क्लास अच्छी लगी है, तो अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe कर दीजिए। और हाँ, अगर HTET PGT की अच्छी तैयारी करना चाहते हो तो Achievers Academy app ज्वाइन करें। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हैव ए नाइस डे।